हेलो एवरीवन, फटाफट से स्क्रैच ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो मैंने फटाफट से स्क्रैच ओपन कर लिया, स्क्रैच की विंडो विजिबल है आप सभी को। फटाफट से एक बढ़िया सा प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, कंट्रोल ग्रुप पे क्लिक करेंगे, वहाँ से when green colour वाला फ्लैग वाला जो ब्लॉक है वो ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे। मोशन ग्रुप पे क्लिक किया, मूव टेन स्टेप वाला block simply drag and drop किया, टर्न फिफ्टीन डिग्री। इसके बाद दोबारा से मूव ब्लॉक को पिक करेंगे, बाय डिफ़ॉल्ट टेन है, इसको हंड्रेड कर लेंगे। टर्न ब्लॉक को पिक करेंगे, ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, बाय डिफ़ॉल्ट फिफ्टीन होता है, इसको नाइन्टी डिग्री कर लिया। उसके बाद हम पेन ग्रुप पे क्लिक करेंगे, पेन डाउन ब्लॉक पे क्लिक करने के बाद उसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया। उसके बाद फिर से हम क्या करेंगे, कंट्रोल ग्रुप पे जाएंगे और फॉरएवर वाला जो ब्लॉक है उसको प्लेस कर देंगे और अपने प्रोग्राम को ग्रीन फ्लैग की हेल्प से एग्जीक्यूट करते हैं या रन करते हैं। तो आप देख सकते हो एक बढ़िया सा आउटपुट आपके सामने आ गया है। इस तरीके से प्रोग्रामिंग में हल्के फुल्के चेंजेस करके आप बढ़िया सा आउटपुट जनरेट कर सकते हैं। तो स्क्रैच लर्न करते रहिए, सीखते रहिए। Have a nice day ahead, enjoy your day.